हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे T H U versus R E N यानी कि Sydney Thunder versus Melbourne Renegade की टीम के बीच में जो B B L T twenty दो हज़ार तेईस चौबीस के सीजन का मैच नंबर चालीस खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। तो ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। देखो सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, ये जो दोनों टीम्स आपको दिखेगी सिडनी थंडर और मेलबर्न रेनिगेड, दोनों टीम देखो भाई बाहर हो चुकी है, क्योंकि चार जो टीम्स है ना वो ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है सेमीफाइनल्स के लिए, ठीक है। तो ये दोनों टीम्स जो रहेंगी वो बाहर हो चुकी है, चाहे कोई भी टीम इस मैच को विन करे या फिर कोई भी टीम इस मैच में हारे, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों टीम्स बाहर है। मैच विन करने के बाद में भी ये टीम्स क्वालिफाई नहीं कर पाएंगी। तो एक चीज आप लोग समझ के चलना, ये मैच आपके लिए काफी ज्यादा रिस्की बन जाएगा। तो आपको मैं सिर्फ एक ही सजेस्ट करूंगा, देखो आपके बेनिफिट के लिए, आपके फायदे के लिए मैं बता रहा हूं, आप लोग इस मैच में अगर ज्वाइन करने वाले हो ना तो भाई आपको जितना हो सके ना आपको जीएल के ऊपर ज्यादा फोकस करना है, मतलब ग्रैंड लीग ज्यादा ज्वाइन करना। स्मॉल लीग आपके लिए इस मैच में कहीं ना कहीं रिस्की रहेगी, because दोनों टीम्स बाहर हो चुकी है, तो दोनों टीम्स खुल के आपको खेलती हुई दिखेंगी, तो कोई भी टीम कैसा भी परफॉर्मेंस करके यहाँ पे जा सकती है, ठीक है। तो रिस्की मैच रहेगा, स्मॉल लीग ज्वाइन नहीं करनी, आप लोग जितना फोकस कर सको उतना आपको जीएल के ऊपर ज्यादा करके चलना है। ये मेरा पर्सनल सजेशन आपको रहेगा, ताकि आप लोगों का ज्यादा लॉस ना हो और आपको मैं चीजें सटीक यहाँ पे बता पाऊँ, ठीक है। बाकी आपकी चॉइस यार, आप लोग अपने हिसाब से भी देख सकते हो। दोनों टीम्स के परफॉर्मेंस के बारे में बात नहीं करेंगे, because अब तो दोनों टीम्स वैसे भी बाहर हो चुकी है, लेकिन अगर आप लोग फिर भी स्मॉल लीग खेलने वाले कुछ एक बंदे जरूर मिलेंगे, तो उनको मैं बता दूंगा कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है, कौन से ग्यारह प्लेयर को टीम में बैक करोगे, किसको कैप्टनसी किसको वाइस कैप्टनसी करोगे, कौन से प्लेयर को आप लोग अपनी टीम में as a trump card player use कर सकते हो, सारी चीजें डिटेल में समझाऊंगा, तो वीडियो आप लोग कंप्लीट वॉच करना, ठीक है। सबसे पहले चैनल पर नए होते यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े भाई बहुत कुछ मिस करोगे, तो सबसे पहले आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना है। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में चाहिए, सबसे ऊपर टॉप में पिन कमेंट है वहाँ पे मिल जाएगा, सिंपली क्लिक कर लेना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद फाइनल टीम में कोई भी चेंजेस करेंगे लास्ट मोमेंट आपको सारी अपडेट आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, तो ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिलेगा, सिंपली क्लिक करिए और टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। यहां से बात करते हैं मैच के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करें तो Sydney show ground stadium, Sydney के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। एक बैलेंस विकेट आपको देखने को मिलेगा, जो कि मतलब बल्लेबाजों को भी और गेंदबाजों को भी इवन आपको इक्वल हेल्प दिखेगी, मतलब बल्लेबाज बढ़िया करके जाएंगे तो भाई रन बन जाएंगे, और अगर बल्लेबाजी थोड़ा खराब देखने को मिलेगी तो फिर भाई विकेट डेफिनेटली गिरेंगे। तो यहां से आप लोग एक चीज मान के चलना, देखो दोनों टीम बाहर हो चुकी है, बनने को तो भाई हो सकता है दो सौ भी बना दे, क्योंकि खुल के बल्लेबाजी आपको देखने को मिलेगी, क्या पता कौन से बल्लेबाज के बल्ले से भाई तगड़ी हिटिंग आपको देखने को मिल जाए, या फिर लंबी हिटिंग के चक्कर में हो सकता है टीम्स बुरे तरीके से कोलैप्स भी करके चली जाए और एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास के आसपास भी टीम्स आपको यहाँ पे सिमटती हुई दिख सकती है। तो भाई इस मैच में देखो कुछ भी हो सकता है, मैं आपको जेन्युइनिटी के साथ में चीजें बता रहा हूँ, ठीक है। तो एक बैलेंस विकेट है, फिर भी आप लोग कम से कम एक सौ पचास के आसपास का स्कोर एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। अच्छा विकेट रहेगा तेज गेंदबाजों के लिए, जो कि नॉर्मल चीज रहेगी, because foreign condition यानी कि ऑस्ट्रेलियन विकेट पे मैचेस होते हैं तो नॉर्मली वहां पे तेज गेंदबाजों को ज्यादा हेल्प दिखेगी। रेनी कंडीशन से बारिश के चांस बन सकते हैं, तो जब तक टॉस ना हो जाए तब तक आपको कोई भी सिंगल कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं करना। कितने ओवर का मैच होगा फिर उसी हिसाब से टीम सिलेक्शन करेंगे और उसी हिसाब से फिर अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे, ठीक है। पिछले पांच टी ट्वेंटी की बात करें तो यहाँ का जो एवरेज स्कोर है वो केवल एक सौ इक्कीस के आसपास है, मतलब इस वेन्यू पे ना बड़े रन नहीं बनते।
लास्ट मैच जो हुआ था उसमें मैंने आपको क्लियर बोला था कि बड़े रन बनेंगे। स्कॉर्चर्स की टीम ने ऑलमोस्ट 200 कर दिए थे, एक सौ निन्यानवे के समथिंग या फिर एक सौ सत्तानवे के समथिंग रन करे, और उस मैच में सिक्सर्स की टीम ने उसको चेज भी कर दिया। और मैंने बोला था क्लियर भाई बढ़िया स्कोरिंग वेन्यू है और बड़े रन आपको देखने को मिलेंगे, और दोनों टीम्स ऑलमोस्ट यहाँ पे 200 का स्कोर करके गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे रन उतने ज़्यादा नहीं बने, बट फिर भी आप लोग 150 के एक्सपेक्टेशंस करके यहाँ पे चल सकते हो। पिछले पांच टी ट्वेंटी के अंदर यहाँ पे देखोगे 43 विकेट गिरे, जहाँ पे 33 तेज गेंदबाजों ने तो 10 यहाँ पे स्पिन गेंदबाजों ने निकाले। इस मैच में भाई देखो चीज़ें किसी भी साइड जा सकती है क्योंकि दोनों टीम्स बाहर हैं ऑलरेडी, लेकिन फिर भी बता दूं तेज गेंदबाज यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा डोमिनेट कर सकते हैं एज कंपेयर टू स्पिन गेंदबाज। स्पिन को विकेट मिल सकती है अगर कोई बल्लेबाज उनके पीछे लगातार हिटिंग करने जाएगा, अदरवाइज स्पिन के लिए विकेट में आपको कोई ज़्यादा हेल्प नहीं दिखेगी। पिछले अगर मैं हेड टू हेड मैचेस की बात करूं, पाँच साल के अंदर दस मुकाबले हुए दोनों टीम्स के बीच, छह थंडर ने वोन करे तो चार यहाँ पे रेनिगेट्स विन कर पाई है। उसके बाद में नीचे आओगे पिछले पांच मुकाबलों की परफॉर्मेंस देखो, सिडनी थंडर एक सिंगल मुकाबला भी विन नहीं कर पाई, जबकि दूसरी साइड रेनिगेट की टीम अपने दो मुकाबले विन कर चुकी है। तो यहाँ पे देखो एक ही चीज निकल के आएगी, दोनों टीम बाहर हो चुकी है, कोई भी मैच को विन करे, कोई भी हारे, कोई भी जीते, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक सौ पचास के एक्सपेक्टेशंस करके स्कोर आप लोग मान के चलना, उस हिसाब से टीम सिलेक्शन कर लेना। दूसरा भाई किसी बल्लेबाज के बल्ले से बढ़िया हिटिंग निकल जाए तो हो सकता है एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे के आसपास भी स्कोर बन जाए, या फिर टीम हो सकता है कि भाई आपको बुरे तरीके से कोलैप्स करते हुए भी दिख सकती है, क्योंकि ये देखो एक आप लोग ये मान के चलो प्रैक्टिस मैच टाइप लेके चल सकते हो, क्योंकि जीत से भी फर्क नहीं पड़ेगा और हार से भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अभी चलते हैं टीम सिलेक्शन पे। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के अंदर आएंगे। पहली ऑप्शन देखो डी को नहीं खेलेंगे भाई, टीम से बाहर कर देना अगर आपने टीम में पिक कर रखा है। क्यों इन्होंने इनके नीचे अनअवेलेबल का ऑप्शन नहीं लगाया मुझे समझ नहीं आया, तो डी को नहीं खेलने वाले बाहर कर सकते हो। कैमरन बैनक्रॉफ्ट की बात करें जो कि आपको ओपनिंग सॉरी वन डाउन बल्लेबाजी देंगे सिडनी थंडर की साइड से, बढ़िया प्लेयर है और अब तक देखेंगे तो बढ़िया टच में हमें देखने को मिल भी पाए हैं। सो आप लोग यहाँ से अपनी टीम में जरूर पिक कर सकते हो, स्मॉल लीग के पर्पज से ले सकते हो, कोई इशू नहीं है भाई। बहुत सारे बंदे आप में से ऐसे होंगे जो अभी भी स्मॉल लीग खेलेंगे, ठीक है। तो उनको बता दूं अब तक की जो फॉर्म रही है कैमरन बैनक्रॉफ्ट की वो एक एवरेज फॉर्म रही है, जहां पे ये नौ मैच में दो सौ तीस रन ऑलरेडी कर चुके हैं। अब पिछले तीन मुकाबले या फिर चार पांच मुकाबलों की बात करूं उतने बढ़िया नहीं है। देखो पांच मैच से पहले इनके बल्ले से एक पारी आई थी फोर्टी सिक्स रन की, लेकिन उसके बाद जो पांच मैच हुए ना, मतलब पिछले पांच मैच जो हुए उनमें किसी भी मैच में इस बंदे ने ना यहाँ पे अगर मैं बात करूं पच्चीस प्लस रन नहीं करे हैं, ठीक है। तो उतने बढ़िया टच में देखने को नहीं मिल पाए। तो अगर आपको सिलेक्शन बेस खेलना आप लोग कैमरन बैनक्रॉफ्ट के साथ में जाओगे, लेकिन दूसरी ऑप्शन आपको यहाँ से एक मिल जाएगी जो कि रहेगी जॉर्डन कॉक्स की। देखो ग्लिक्स थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करेंगे एटलीस्ट फोर्थ डाउन, ठीक है, लेकिन जॉर्डन कॉक्स आएंगे सेकंड डाउन बल्लेबाजी करने, और एक मैच के अंदर जॉर्डन कॉक्स ऑलरेडी बहुत बढ़िया पारी खेल के जा चुके हैं रेनिगेड की साइड से, और ये तगड़ा हार्ड हिटर बल्लेबाज है। तो आप लोग इस मैच में अगर थोड़ा सा यूनिक चीज़ें ट्राई करना चाहो या फिर अपनी टीम में आप लोग थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हो ना, तब आप लोग किसको ट्राई कर सकते हो भाई, जॉर्डन कॉक्स के ऊपर ना थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हो, चॉइस आपकी है। मैं आपको डिफरेंशियल ट्राई करने को बोलूंगा, तो आप लोग अगर इनके साथ में जाना चाहो जा सकते हो। चार इनिंग के अंदर ये ऑलरेडी साठ रन कर चुके हैं, जहाँ पे एक मैच में फोर्टी सिक्स की पारी थी, बाकी तीन मैच इनके भी उतने ज़्यादा बढ़िया नहीं गए। फिर भी देखो दुनिया दौड़ेगी कैमरन बैनक्रॉफ्ट पे, आप लोग थोड़ा रिस्क उठा सकते हो, तो जॉर्डन कॉक्स को अपनी टीम में डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो, बढ़िया बल्लेबाज है, क्लीन हिटिंग कर सकता है नो डाउट, ठीक है।
ग्लिक्स का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे, उस वजह से मैं आपको ज़्यादा प्रेफर नहीं करूंगा। तो यहाँ से फिलहाल अगर आपको सिलेक्शन बेस चलना, आप लोग कैमरन बैनक्रॉफ्ट के साथ में जा सकते हो। बैटिंग सेक्शन के अंदर David Warner, Alex Hales, Shaun Marsh, भाई तीन इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगी, जहाँ पे वार्नर करेंगे ओपनिंग बल्लेबाजी हेल्स के साथ में और मार्श भी करेंगे ओपनिंग बल्लेबाजी। लास्ट मैच आपको बोला था कि मार्श को अपनी टीम में डिफरेंशियल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर लेना, और आपने शायद वो पारी देख भी ली होगी भाई शोन मार्श की, जो कि उन्होंने ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए कितने कमाल के रन मारे थे। लास्ट मैच में फोर्टी गेंद के अंदर सिक्सटी फोर रन के पारे थे और बढ़िया बल्लेबाज है। एक दो मैच देखो किसी के भी खराब जा सकते हैं, लेकिन इस प्लेयर ने ना अब तक ऑन एंड एवरेज देखे तो काफी बढ़िया फॉर्म दिखाई है। पांच मैच में एक सौ इक्यासी रन कर चुके हैं, ठीक है, बढ़िया बल्लेबाज है। एलेक्स हेल्स ने लास्ट मैच में तगड़ी हिटिंग करी थी और हेल्स देखो उसी टाइप का प्लेयर है, या तो चलेगा तो भाई तगड़े रन मारेगा या फिर दस पंद्रह बीस रन में अपना विकेट थ्रो करके चला जाएगा, ठीक है, उस लेवल का प्लेयर है। लेकिन आप लोग अवॉइड नहीं कर सकते ऐसे प्लेयर को, क्योंकि अगर ये बंदा बीस पच्चीस तीस गेंदे पकड़ गया ना तो फिर ये मान के चलो वो तीस पैंतीस रन की नहीं, वो कम से कम आपको पैंतालीस पचास साठ रन की पारी दिखेगी। तो उस केस में हेल्स जैसे प्लेयर को अवॉइड करना मेरे हिसाब से बहुत बड़ी गलती हो सकती है। और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी बढ़िया है, नौ मैच में पाँच दो सौ अट्ठावन रन ये कर चुके हैं। लास्ट मैच में भी बत्तीस गेंद में फोर्टी थ्री रन की पारी आई थी, सेकंड लास्ट मैच में अट्ठाईस करे थे। एक मैच यानी कि जो थर्ड मैच था उसमें बहत्तर रन की बहुत बढ़िया पारी आ चुकी है। तो पिछले तीन मैच एलेक्स हेल्स के हमें काफ़ी बढ़िया देखने को मिल पाए हैं। अच्छी ऑप्शन है एज ए कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। डेविड वार्नर जो कि ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे, बहुत ही खतरनाक प्लेयर है, लेकिन अब तक बीबीएल के अंदर ना उतने मैचेज इन्होंने खेले नहीं। एक मैच खेला भाई फिर बाहर चले गए थे क्योंकि टेस्ट मैचेस खेलने गए, उसके बाद में फिर से अब इनकी टीम के अंदर वापसी हुई है और जो कि आपको ओपनिंग बल्लेबाजी भी देने वाले हैं। तो आप लोग यहाँ से डेविड वार्नर को ले सकते हो। लास्ट मैच में केवल तेरह कर पाए थे और एक जो मैच इन्होंने खेला था उसमें सैंतीस रन करते, मतलब अब तक बीबीएल के अंदर केवल इन्होंने दो मैच खेले हैं। बढ़िया प्लेयर है तो टीम से अवॉइड नहीं कर सकते। उसके बाद में देखो फिंच को मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा, ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे, आप लोग चाहो ले सकते हो, बढ़िया हिटिंग कर सकते हैं नो डाउट, लेकिन अभी देखो उतना ज़्यादा क्रिकेट भी नहीं खेलते, किसी मैच में खेलते किसी में बाहर, एक दो मैच में अगर बढ़िया पारी आ जाए तो कह नहीं सकते, बट ओवरऑल देखो उतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस तो नहीं रहेगी, फिर भी रिस्क टेकर हो तो आप लोग अपनी टीम में ले सकते हो। ओलिवर डेविस आपके लिए डिफरेंशियल हो सकते हैं, जो कि आपको देंगे सेकंड डाउन बल्लेबाजी, ठीक है। इस प्लेयर पर ज़्यादा किसी का फोकस नहीं जाएगा, चौदह परसेंट सिलेक्शन है, स्टार लगा लेना, बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक में आप लोग अगर चाहो ना अपनी टीम के अंदर बैक करके चल सकते हो, अगर मैं ओलिवर डेविस की बात करूँ, ठीक है, क्योंकि बढ़िया प्लेयर आपको मिल जाएगा। अब तक अगर बात करें ना तो नौ इनिंग के अंदर एक सौ इकहत्तर रन है, उतनी बढ़िया फॉर्म नहीं दिखी, लेकिन प्लेयर बढ़िया है, आप लोग लेना चाहो ले सकते हो, क्योंकि सिलेक्शन कम है ना, उस वजह से एक बढ़िया डिफरेंशियल पिक हो सकता है और एक ही मैच में बढ़िया पारी आनी चाहिए भाई, जो कि आपको एक तरफा विन करवा सके, ठीक है। नीचे आओगे जोनाथन वेल्स, ये जाएंगे फोर्थ डाउन, लास्ट मैच गए थे फोर्थ डाउन क्योंकि will Sutherland ने करी थी थर्ड डाउन बल्लेबाजी, ठीक है। तो उस केस में देखो जोनाथन वेल्स ने जब जब मौके मिले अपनी टीम के लिए अच्छे रन मारे, लेकिन थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करेंगे ना तो उस वजह से मैं प्रेफर नहीं करूँगा, क्योंकि मान लीजिए अगर स्टार्टिंग में विकेट जल्दी नहीं गिरते तो भाई इनको शायद उतनी गेंदें खेलने का मौका ना मिले, और जब ये बल्लेबाजी करना आएंगे तो सिर्फ इनको हिटिंग करनी पड़ेगी, और उस केस में या तो भाई विकेट जाएगा जहाँ पे विकेट के चांसेस ज़्यादा बनते हैं, जबकि रन आने के चांसेस कम बनते हैं, तो वहाँ पर मैं जोनाथन वेल्स को उतना प्रेफर नहीं करूँगा। हाँ दूसरी कंडीशन बन सकती है अगर रेनीगेड के विकेट दो जल्दी गिर जाए तब तो आप लोग जोनाथन वेल्स के साथ में डिफरेंशियल खेल सकते हो, नो डाउट। अब वो आपको डिसाइड करना है कि आप लोग किस अप्रोच के साथ में अपना टीम सिलेक्शन कर रहे हो, ठीक है।
नीचे आओगे फ्रेशर मैगर ने काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया, लास्ट मैच में बोल दिया था बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, ट्राई जरूर करोगे। वो मेरे हिसाब से 43 रन के समथिंग इन्होंने कुछ पारी खेली, जबकि ये वन डाउन बल्लेबाजी भी देंगे और अब तक जो फॉर्म इस बंदे ने दिखाई है ना भाई वो कमाल की रही है, ठीक है। तो यहाँ से आपके लिए जे फ्रेशर मैगर के एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, आप लोग बिल्कुल अवॉइड नहीं कर सकते हो। लास्ट मैच में बयालीस रन की बहुत बढ़िया पारी आई थी और अब तक बात करते हो आठ इनिंग के अंदर ये टू यानी कि दो सौ सत्तावन रन ऑलरेडी कर चुके हैं। कैडमोरे बाहर हो चुके भाई, कोई ज़्यादा आपको जरूरत नहीं है टीम में पिक करने की, स्क्वाड के अंदर इनका नाम नहीं है, नीचे कुछ खास ऑप्शंस आपको नहीं मिलेगी। ऑलराउंडर सेक्शन में देखो डैनियल सैम्स रहेंगे, यहाँ से will Sutherland, दो प्लेयर तो आपके लिए कॉमन पिक है जिनके साथ में आप लोग जाओगे ही जाओगे। डैनियल सैम्स की बात करें फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन बल्लेबाजी देंगे, प्लस इनके चार ओवर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले, ठीक है। तो वो आपको सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मिलेगा। अगर मैं डैनियल सैम्स की बात करूँ, नॉर्मली दुनिया इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी काफ़ी बंदे लेके आएंगे, क्योंकि भाई बैटिंग बैकअप भी देंगे प्लस गेंदबाजी में चार ओवर भी देंगे, तो वो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट बनेगा, ठीक है। यहाँ से अगर बात करें बल्लेबाजी में अब तक कुछ खास करने का मौका नहीं मिला, नौ मैच में केवल 102 रन है, जबकि गेंदबाजी की बात करें तो आठ मैच में 12 विकेट ये निकाल चुके हैं, तो काफी बढ़िया फॉर्म दिखी है। तो यहां से will Sutherland जिन्होंने लास्ट मैच थर्ड डाउन बल्लेबाजी करी, इस मैच में हो सकता है टीम फोर्थ डाउन बल्लेबाजी करवा दे अगर यहाँ पे Jonathan Wells third down third down बल्लेबाजी करेंगे, ठीक है। लेकिन प्लस पॉइंट क्या है कि भैया चार ओवर आपको कंप्लीट गेंदबाजी मिल जाएगी, वो सबसे बड़ी चीज़ रहेगी, ठीक है। बैटिंग आएगी तो रन मार सकते हैं नो डाउट, अगर बैटिंग नहीं भी आएगी तो एटलीस्ट आपको चार ओवर गेंदबाजी तो देंगे, और वो चीज़ आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत बड़ा प्लस पॉइंट रहेगी, क्योंकि भाई चार ओवर के अंदर विकेट तो डेफिनेटली निकालेंगे। सात इनिंग में गेंदबाजी करवाई अब तक और सात विकेट निकाल चुके हैं। बल्लेबाजी में आठ इनिंग में बल्लेबाजी करने का मौका मिला और एक सौ बारह रन कर चुके हैं। कंफ्यूज मत होना, गेंदबाजी सात इनिंग में करवाई है जबकि बल्लेबाजी आठ इनिंग में आई है। मैं मैच की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इनिंग की बात कर रहा हूं, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे, यहाँ से देखो एफ ओ नेल ने ठीक ठाक गेंदबाजी करवाई है भाई अब तक, जब से इनको टीम में खेलने का मौका मिला है रेनिगेड की टीम की साइड से, और ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे जब रेनिगेड आएगी पहले गेंदबाजी करने, ठीक है। सेकंड गेंदबाजी करेगी, मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा, फिर भी आपके चॉइस है, रिस्क उठाओ तो उठा लेना। यहाँ से एक प्लेयर आपको मिलेगा क्रिस ग्रीन, जिन्होंने चार ओवर अपने कंप्लीट गेंदबाजी देंगे, because thunder की आपको कैप्टनसी भी करते हुए दिखेंगे, वो इनका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि कैप्टन है तो भाई अपने तो चार ओवर डाल के बंदा जा ही सकता है, ठीक है। तो उस केस में आप लोग ट्राई करना चाहो तो यहाँ पे क्रिस ग्रीन के साथ में भी जा सकते हो। बाकी स्पिन के लिए हेल्प उतनी नहीं रहेगी, कोई बल्लेबाज हिटिंग करने जाएगा तो ही विकेट गिर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन के अंदर आओगे, केन रिचर्डसन फर्स्ट गेंदबाजी मोस्ट इंपॉर्टेंट, लास्ट मैच में अकील हुसैन के बारे में बता दिया था, इनके चार ओवर काफी ज्यादा क्रूशियल रहेंगे और बंदे ने चार ओवर में दो विकेट निकाले थे, टेलीग्राम पे आपको टॉस के बाद अपडेट भी कर दिया था, ठीक है। नीचे आओगे टी स्टेवर्ट रोगर्स ने बढ़िया गेंदबाजी करी है, इनके साथ में हम लोग जा सकते हैं, लेकिन फर्स्ट गेंदबाजी करेगी टीम तब। उसके बाद में नीचे एक ऑप्शन मिलेगी तनवीर सांगा की, जो कि आएंगे भैया स्पिन गेंदबाजी करने सिडनी थंडर की टीम की साइड से, चार ओवर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और अब तक अगर मैं इनके फॉर्म की बात करूं तो अब तक ये देखो टोटल आठ मैच में ना नौ विकेट निकाल चुके हैं, ठीक है। तो आप लोग ट्राई कर सकते हो, लास्ट मैच में एक विकेट था, सेकंड लास्ट मैच में दो विकेट थे। टी स्टेवर्ट रोगर्स ने बढ़िया गेंदबाजी करवाई because first गेंदबाजी इंपॉर्टेंट। यहाँ से अगर मैं कोई चेंज करूंगा ना तो देखो मैं हो सकता है क्रिस ग्रीन को हटा के यहाँ से भैया अपनी टीम में तनवीर सांगा को भी बैक कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम रहेगी दोस्तों वो क्रिएट हो जाएगी, जो कि मैं आपको एक बार यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। गेंदबाजी देखोगे थोड़ा ज़्यादा आपको दिखेगी अगर मैं बात करूँ कौन सी टीम की, रेनिगेड की, लेकिन उसके पीछे रीजन पता है क्या, क्योंकि अभी ये चीज़ें क्लियर नहीं कि भाई कौन सी टीम पहले गेंदबाजी या फिर सेकंड गेंदबाजी करेगी।
अगर मान लीजिए थंडर इस मैच में पहले गेंदबाजी करेगी, मैं डायरेक्ट कोई एटलीस्ट एक गेंदबाज यहाँ से हटाऊंगा और सीधा सीधा मैं फिर थंडर की टीम का एक एक्स्ट्रा गेंदबाज अपनी टीम में बैक करूंगा। ये चीज़ें डिपेंड करेगी टॉस पे। जैसे ही टॉस होगा और हमें पता लगेगा कि भाई कौन सी टीम पहले गेंदबाजी सेकंड गेंदबाजी करी है, उसी हिसाब से इस टीम के अंदर डेफिनेटली आपको एक से दो चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। क्योंकि मान के चलो यार टॉस के ऊपर ना बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है, ठीक है। तो इसको आप लोग अभी के लिए सिर्फ एक डेमो टीम मान के चलना, चेंजेस होंगे तो गेंदबाजी सेक्शन के अंदर ही करूंगा ये मान के चलो, या फिर कैमरन बेनेट को बेनक्रॉफ्ट की जगह आप लोग थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हो अदर विकेट कीपर को पिक करके अपनी टीम में, जिसमें नाम आएगा जॉर्डन कॉक्स का, ठीक है। तो ये अभी के लिए मेरी डेमो टीम रहेगी। बात आएगी दोस्तों कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की, तो देखो Daniel Sams, Will Sutherland, David Warner, Alex Hales और यहाँ से भैया शोन मार्श। ये देखो काफी बढ़िया ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की, because इन्होंने अब तक काफी बढ़िया फॉर्म दिखाई है, चाहे वो बल्ले के साथ में बात हो या फिर इनकी गेंदबाजी के साथ में बात हो। मतलब अगर आपको सेफली खेलना इन पांच प्लेयर में से आप लोग अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो। डिफरेंशियल किसको ट्राई करोगे टेलीग्राम पे आपको अपडेट करूंगा आफ्टर टॉस, ठीक है। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना, कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में पिन कमेंट है, लिंक आपको मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करिए और टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।